अश्राराएम चूर्थ साद हम सिप्सिन स्ट्राइक ऑं सर्बेंगे और यह जो ज्यादा कि उताथ है व अग्निटीव घर उपैक्टिव डोमेन और शिप्सिन स्ट्राइक का मोटर डोमेन इसमें जाते हैं तो उस लियास्ट हम इसको ड़िए करेंगे तो और इसके अलावा कि यह जो साइको मौटर डुमेंड है इसकी और भी तो मेंड है तो लेकर जो वह सिंस्पन की है वह कि पेश की है तो अगर आप ने कर नी है तो वह आप उस्से का लेडियेगा ठीक है जी वह लेकि नाम से जाइड है साइको मौटर तो इसका तालुक इसके साथ होता है बौटी मौवमेंट के साथ होता है हैंड के साथ होता है और हैंड का तालुक इसका साथ होता है फिसीकल मौवमेंट के साथ है तो साइको मौटर डुमेंड में हम क्या करेंगे फिसीकल मौव इनकलूडनेशन एंकलूड अब फिजिकल आपने फिजिकल है वह सारी कुछ यहां पर आपने स्टैडी करते हैं इस्टेटी पुच्छ पॉछ मोटनेशन अंकलूड motor skill areas जो प्याप skill सीखती है वो आप क्या करती है movement coordination एक link के दरियर आप जा करती है आप कोई दो प्या granite skill सेखती है तो जो प्याप ha Chicken सीखती है जिसका तालग physical moment के साथ होता है यसा कि आप वो example ले ले कि जी mechanic है गाडियों का मेकानिक आप जो गाडियों आप benने गाडियों का मेकानिक आ दार उसने गाड़ी के आठीन काड़ी को फॉलना है इस celebrity करने है पूर्जे नीकालने कि फॉर्जे को ठीकरने तो इसमें उसके hand यूज हो रहा है याने कि फिजिदिकल भॉवमेंट उसके यूज हो रही है तो अगर जถुर्जा आपको नएा शक्रेट हायर करता है नएा बच्चे को छिखाता है तो बच्चा भी क्या करेगा वो बच्चा भी वो अपनी physical movement को यूद करेगा तो इस तरह गऑश्चिल जो हम physical movement कर के सीखते हैं तो इसका मतलब हम जब perform कार हुरे हैं हम psycho motor domain को भूबेक का रहे हैं हम psycho motor domain को follow का रहे हैं clear? psycho motor domain मेश्चिल सीखते हैं और वो स्केल का तालुक इसके साथ होता है जब आप अपनी हाथों का यूज करती है नाट खोलने के लिए पुर्चा निकालने के लिए उसमें आप क्या करें होती है आप अपने रिफ्लेक्स को यूज करें होती है करें तो यूर्ण तो इंटर्प्रैट इंफर्मेशन जब बाब के साथ शॉड़ को खोल रहा है तो आप सब्सक्राइब और उसको देखती है उसकी पार्टी मूमेंट्स को देखती है तो इस सबसेट करते हैं तो गारी खुलना जीक जाती है तो यह जो दोमेन साइको मोटर यह तीन डिफ्रट डुमेंड्स है देब डुमें जेब डुमेंड रोमिटो में उसका इसके सथ सेब्स्याइब यह आप यह कह सकती है कि सिपसंग की साइको मोटर मोट्टों इस सेवन पॉड किया गया है और है इसकी साइको मोटू डॉमेघWorld को नाम दिया वह डिफरेंट और जो यसमा जो info को नाम दिया वह डिफरेंट है ने हैं लेकिन चो एडर ड läuft टूनों तीनों का सेंहों को के नाम को करते हैं मुद्र प्रैक्टिस अब जब आपको सिखती है तो पहले का तो यह ना आती है आप क्या करते हैं पार बड़ प्रैक्टिस करती हैं पहले दफ़ाइब करेंगे तो आपसे मतलब है पाइफ परसेंट होगा तो 95 परसेंट आपसे वह चीज वर्क ही नहीं करेंगी थे इनों ने अपनी डुमें अपनी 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 सॉको मटोड डुमें दी थी पहले जो हमने वह बड़ा तos भी रजाए उसमें था खिई मिल के डुमेन एक पेश करें सैंडा कर लाक लग वंटुमेन पेश मेंद्य किस्थी है तो आम कहा करते हैं बार बार प्रैक्टपर्टेस करते हैं पहले रपार करेंगे 5% अच्छा करेंगे 6% अच्छा कर दिया झिए 3% कर दिया नमाज पो छिछोटा बच्चा है उसके नमास आफारे नमाज है पूंडी मॉvमेंट वारी है तो इसका तो आप क्या कहा है आप अपनी हाथ वो पुलंद करेंगे फिर पर अपनी हाथ पांदेंगे नश्य के फिर पत्या भगर आप पढ़नों शुरूकर देंगे उसके बाप फिर अपनी हाथ उटाएंगे पिर आप रहे फेराborg में जाएंगे फिर आपने सुरह पात्या पढ़ी फिर आपने सुरह तोहीद पढ़ी फिर आपने लाव अपर बोला फिर आप रिफू में चले गए तो यह जो पार्टी मुवमेंट्स कार रही हैं तो जो बच्चे हैं तो पहले दफ़ार असारों की ठीक नहीं न करेगा पहले दफ़ा वो फिर आपको देखेंगा फिर वो क्या करेंगा फिर वो पहले से बेतर हो मतले बेदमाज पढ़ेगा तने करेंगा गलत्यां करेंगा रही-प्रीक्तिस करती है है पहले इंड टरूम्स ऑफ बिकितनी च्पीड कितनी के साथ आप सीख रहे हैं किस तरीके से आप उसको सीख रहे हैं किस टेक्नीक के साथ उसको अपलाई का रहे हैं यह सारी चीज़ें यहां पर आती है तो अगर समराइज किया जाए सारी बातों को तो यह लाइन से हम समराइज का सकती है कि साइको मोटो डुमेन क्या है इस तरह यह जो साइको मोटो डुमेन है यह हार्ट और बॉटी के दरम्यान कनेक्शन है तो यानि कि आप यह कह सकते हैं कि साइको मोटो डुमेन यह लिंक्ड है कोगनिटिव डुमेन के साथ भी कोगनिटिव डुमेन मतलब माइड और हार्ट मतलब अपैक्टिव डुमेन तो साइको मोटो डुमेन कोगनिटिव डुमेन के साथ भी लिंक्ड है तो अब दमाग को domain रिंग टै जब आप ने कोगनिटीव ट्योमेंग फड़ी दी तब आपने सीरफ वह सीरफ कोगनिटीव के बारे में स्टेडी भी जब आपने effective की जूर भी तक फोटीव की किया लेकिस साइको मोटो ड्मीज जब आप स्टवी का रही होती हैं तो इसमें आप या तो करके विखेदों को देखते हैं कि अनिया से बताएं किया मुश्क्रा लाग रही गया कि वाइस में बता नहीं या चैट में बता है कि अपर तक आपको क्या समझ में नहीं आया कि अ कि अपर बता रहा है कि वाइस में बता दे कि क्या चीज अभी पर समझ में नहीं आई यह देखिए जो साइको मोटो डुमेंड है ना सबसे पहले आपको यह बता दो कि जो एजुकेशन है पाकिस्तान में क्या होता है पाकिस्तान में एजुकेशन का मतलब क्या होता है पाकिस्तान में एजुकेशन का मतलब यह होता है कि टीचर आता है डंडा पकड़ता है और स्टूडन को थोड़ा बहुत वह बढ़ा रहता है कि या उपस रिडिंग करवा रहत है फिर टेस्ट होता है वो उसको पर क्योंके टीचर को पता होता है यह कुस्टन इंपोर्टन है वो क्वस्टन वो उसको लिखवाता है बच्चे को अगर नहीं आते तो फिर वो मारता है वो फिर उसको बोलता है दुबारा याद करो तो फिर बच्चा मार खा का के रट्टे म मैंने जुआब लिख देना है तो पेपर में हमारा जो निजाम एजूटेशन है वो वैसे ही है वो वह कुश्म को बहुत रिपीड कर देगा और वो बच्चा क्या करेगा वो क्यों को फिर्टे रटे मारे होती है और वो कुश्म हो लिख देगा बच्चा टॉप कर जाएगा तो हम बोलेंगे, यह मारा बच्चा बहुत इंटेलिजेन्ट है, इसने बहुत अच्छा मार्स ले लिए. और जब हो बच्चा practical life में जाता जोब ले दे जाता है, तो बच्चा क्या हो जाता है? बच्चा यहांपर जाकर फैल हो जाता है. तो इसको बोलते है education in Pakistan. लेकर याद रखें जो योरप कंटरी जो पढ़े लेक्षे ममालिक हैं वहां पर एजूकेशन साइंस है वहां पर पूरी की पूरी रिसर्च की जाती है कि टीचर ने किस तरह बचों को पढ़ाना है और बचों को किस तरह बढ़ाया जाए तो बच्चा ज्यादा से ज्यादा तो वो मतले में समझ आ सके उसको ज्यादा ताकि वो लंबे अर्स ताकि उसको चीज़े याद रह सके तो ये सारी क्या करती है ये इस पर रिसर्च की जाती है वहां पर बड़े बड़े टीचर बड़े बड़े प्रोफेर्सर है वो रिसर्च करती है बच्चों का माइंड अपने अपने नौलिज को पेश किया कि इस तरीके से हमने बच्चे को अच्छा नालज हमने प्रवाइड करना है तो उसी सिल्फले में जो साइको मोटर डुमेन है इसको तीन साइंटिस्स ने अलाग अलाग से वो अपने दोवेश किया जैसे डेव वो हैरो और तीसा था सिं ने नाम से रखा साइको मोटर लेकिन अपनी अपी परसेप्शन दे किस तरह बच्छों को बढ़ाया जाए तो बच्चा क्या करेगा बच्चा जार अच्छी तरह सीख जाएगा अब जो साइको मोटर डुमेन आई यह क्या करती है यह बिसिकली बच्चे को सिखाती है बच्चा जब स्कूल में जाते हैं वो जो सबक याद करता है वो में बच्चे को सिखाना है उसको अच्छी तो साइको मोटर डुमेंड में क्या किया जाता है फिजिकल मूवमेंट को यूज करके हम बच्चे को नौलिज देती है इसको वो कहते है साइको मौटो डुमेंड अब हनी आज से पर अब देके जो साइको मौटो डुमेंड है अगर मैं सारी बातों को समराइज करो तो मैं अभी आपको बताया है कि जब आपको स्कील सीखती है तो हम दमाग और फिजिकल मूवमेंट है दमाग और फिजिकल मूवमेंट दोनों से सीखते हैं जैसे मैंने आपको एप्रेंपल दी के कार मेकानिक है उसने वो मतलब है वो कारिगर बनना है कि ठीक अराबिया तो उसने क्या करना है उसने मेकानिक बनना है तो अब वो क्या क जब उसको टीचर उसका उसको गाड़ी खोल के या मोटर साइकल खोल के उसके सामने खोल रहा होगा वो अपने दमाग अपलाई करेगा कि ये साथ इस तरह नाट पकड़ा था इस तरह उसमें वो पलास पकड़ा था इस तरह उसमें वो पलास पकड़ा था इस तरह पहले ये पहले फिर यह चीज़ खोलनी है, इसमें यह चीज़ फिट करनी है, तो यह दमाग भी प्लाई हो गया, और जब वो हाथों से उसको खुद अपलाई करेगा, तो उसमें फिर क्या हुआगो, उसके फिजिकल मुव्मेंट भी आगी, तो जब फिजिकल मुव्मेंट आएगी त तो इसको बोलेंगे साइको मोटर, और जब वो दमाग अपलाई का रहा है, तो उसको बोलेंगे कोगनिटिव डुमेन, ठीक है, फिर अगर बच्चे के दमाग अमदोर है, तो बच्चे का दिल है, कि वो इसने दिल से वो सीखना चाहता है, वो दिल से मुतलब वो अटैच हो जाता है कि मैंने नमाद बढ़नी है थे गुस्ट करनें घर उसको उफेक्टिफ टॉमेंड एंड साइकों मोटर डूमेंड gi न Say को अप्लाई करके कोई स्किल्स निए फिजिकल मूवमेंट कालिका हम बोलेंगे को यूज करके को यूज करके बच्चे ने सीख लिया फिर मैंने आपको यह पता है कि जब आप कोगनेटिव डॉमेंट या निकि सिर्फ उसे दमाग अप्लाई करती है तो बहुत सरी ऐसे करता है तो वहां पर पर आप को यूज कर रहे हैं तो उसमेंट को यूज करते हैं तो दुमेन का तालू किसके साथ होता है दिल के साथ होता है तो आप किस तरह ले लेंगे कर जो अफैक्रि डोमेन है वो अफैक्टिय डिमेड ना इसका तालॲक इसका साथ होता ह आगर वो आपके दिल को अच्छी लगती है तो फिर आप क्या करेंगे वो पर काम आप करना या छोड़तेंगे या करना शूरू करतेंगे तो वहाँ पर आपने क्या यूज किया दिल को यूज करकि आपने ये बात सीख लिए कि जूट बोलना बुरी बात है दिल को यूज किया तो कोई physical movement तो नहीं हो इस तरफ आप दिल को यूज किया और ये बात सी के लिए कि जूट बोलना बुरी बात है तो तब आप ये क्या यूज़ करेंगे effective domain यूज़ करेंगे यानि कि जब आप cognitive domain यूज़ करती है तो सिर्फ cognitive domain ही यूज़ करती है जब आप effective domain यूज़ करती है तो तब आप सिर्फ effective domain ही यूज़ करती है लेकि जब आप साइको मोटर पे आती हैं साइको मोटर में आप सिर्फ बातों को यूज़ करके आप स्किल नी सीख सकते है आपको या तो दमाग अपलाई करना पड़ेगा या दिल अपलाई करना पड़ेगा तो यही मेरा आको बताया कि साइको मोटर में अकेले आप अगर कोई एजूकेशन लेनी है, कुछीज सीखनी है तो आपको या तुमाग को अप्लाइए करना पड़ेगा या आपको पार्टी को आप्लाइए करना पड़ेगा अकेले यह आप सिर्व बातों को यूज करके आप को सीख नहीं सकते, clear? 29 lectures हैं अलिमा या 26 हैं? यह जो फाइल है ना अभी शेयर की हैं आपको? किस फाइल में अच्छे हैं, स्थी क्यों तो फिर हम ने च्छे ही की हैं? क्योंकि यह आपकी मेर फाइल है, तो जितने अंच्छे की हम ने की है, वो सारे अंच्छे की जिया हम पारी हैं, ठीक है? जी मैं बताता हूँ, अभी, sensory cues इसको आप सिंपल वर्ड में अब यह यहां पर वो मतलब्स कर रहे हैं, वो लिखता हूँ है, तो इसको आप बोलते हैं, यह अब जो साइको मोटर डुमेन है, इसको सेवन सब लेवल में डिवाइड किया गया है, ठीक है? साइको मोटर डुमेन को सेवन सब लेवल में डिवाइड किया गया है, सबसे पहले लेवल में कोई से है, परसेप्शन और यह सबसे फिर्स्ट लेवल है इन साइको मोटर डुमेन परसेप्शन में क्या यूज करती है ता अबिलिटी टू यूज सैंसरी की यूज टू काइड फिजिकल अक्टिविटी कि सबसे पहले अगर आपने कोई काम सीख रहे हैं तो आप जाते हैं दर्जी के पास, आपने मतलब है यहाँ चले यहाँ पर एक्जांपल क्यों है, कूई रहे लेए आप जाते हैं, जी दर्जी के पास, ठीक है आप कहते हैं, ये मेरे को लो ये स्लाइट लुखनी है तो वो जो उस्ताद होगा वो आपको देखेगा आपकी शकल को देखेगा, आपकी आथों को देखेगा आपकी नजर को देखेगा तो वो क्या का रहा है, आपके sensory cues को observe का रहा है वो चेक का रहा है कि आप सलाई करने के काबल है या नही है इसको बोलते है perception कि सबसे पहले यह देखा जाता है कि आपके अंदर है अपने सेंसरी क्यूज को मतलब है वह मतलब आप जो काम करना सीखना चाहती है उसके लिए जो रिक्वाइर्मेंट्स हैं क्या वो यूज करें कि आप काबल है या नहीं है अब एक बंदे को एने के लिए उसका नजर बड होता है तो जब उसकी नजर ही इतनी दर अभी को तहीं तरह तांके किस तरह लगाएगा तो तो यानिके तब से पहले यह चेक करना जरूरी होता है कि वह क्या आपने सैंसरी और गन्स को क्या वह यूज करने के काबल है उस पिजिकल एक्टिविटी को सीख सके क्लियर यह प गया है जब यह साथ इसे आप मकमल कर लेती हैं तो इसका मतलब है आपने साइको मोटर डुमेइन कंप्लीट कर ली गया है और जब आप साइको मोटर डुमेइन कंप्लीट कर ले इसका मतलब है आपके पास एक स्किल आ गया है लेकि शर्त ही है कि जो साथों लेवल्स होगी निसका मतलब है आपको क्या मिली एक जो क्या मिली आ मिली गई एक डिआ मोटर्व कील ऑप क्या कीम कुआ من की को आ प्रमfrom किल को आप क्या बोलें के ठीक है क्यों क्या करती पानी निकालती है वरकत करती एं तब वह सिर्द हो हमें 170 मशीन चलती यह गारियां चलती है तो इसलिए मोटर स्कील का मतलब है वो स्कील जो हमने कुछ करके हमने सीखी गया है इसका मतलब है आपके अंदर परसेप्शन है ठीक है आप परसेप्शन बादा जो लैवल है वो आपने अबूर कर लिया या एक्सेम्पल दूसरी रिलेट जा टेस्ट और पूर्ट तो रस्पैस्पिक स्मेल के आप क्या करें आप ठाने के जो स्मेल लव को दूसरे एक साथ रिलेट करने की आपके अंदर अबिल्टी है उसका मतलब है आप परसेप्शन लैवल पे मुझूद है आपने परसेप्श यूज हो जाए रिलेट आइडेंटिफाइज सैट डिटेक्ट या रिकिनाइज तो फिर आपने आपने परसेप्शन पर आपने जाकर टिक कर देना ठीक है तो जब आप मैंसी क्यों करेंगे तो तब आपको आइडिया हो जाएगा कि यह पौर्ट किस तरह यूज होती है त है तो तरह आपने वो टिक करना है परसेप्शन परूसरा लेवल है स्ट जेट का मतलब है रडिनस है पहले आपने क्या क्या किया पहले आपके अंदर अब रबीटि आ करने के काबल हैं या नहीं है फिर आपके अंदर readiness होती है कि आप mentally ट्यार होते हैं कि यह काम मैंने करना है कि आप दर्जी के पास आपके उसने चेक की है कि आप वाकी काबल हैं काम करने के तो फिर आपने वो मतलब आपने इंटरस्ट जो किया कि वाके मैं दर्जी बनना चाहता हूं कि आपने बड़े फुश हो गए आपने बोला कि जी मैं ये काम कर रहूंगा मैं टाइम प्याया करूँगा मैं आप से कोई बातमीजी नहीं करूँगा अगर आप मुझे बारा बई तक भी रात में बिठाके वो रखेंगे मैं फिर भी मतलब मैं छुटी नहीं करूँगा रात के बारा में तक बैठके मैं कपड़े सलाई करता रहूँगा मैं टांके लगाता रहूँगा मैं गार जाकर भी उसके प्रैक्टिस करूँगा इसको आप सैट्वरा लेवल बोलेगे तो अगर आप यह भी कर लिए इसका मतलब है आप दो लेवल को प्रॉज कर लिया दो लेवल को आप रही अपूर कर लिया अगर आप एक्जेंबल के लिए आसे रिखें जो यहां बली क्यों है पहले आप ने क्या किया था इसको बोलते हैं जैसे हैंड आप बच्चे आप उपर का लेती है तो यहां पर आप क्या कर रहे हैं तो जब आप रिस्पोंड करती है किसी वह पर्टिकुलर एक्शन में किसी की इंस्ट्रक्शन में आप प्रिजिकल मूवमेंट को यूज करके आप रिस्पोंड करते हैं मतलब आपको इस लेवल पर पहुंचती है या जैसे मेरे आपको बताया कि जो आप उस उससाद को बोलें कि जी मैं मुझे बड़ा शो के दर्जी बने का मैं मुझे पली सिखा दे मैं शुटी वगरा नहीं करूँ इसको क्या बोलती है शो क्यों प्यूरिश्टी ओन्दर नेक्स एक्टिविटी कि आपके इंदर दिल्चिस्प भी पैदा हो कि यह का मैं नहीं करना है क्लियर यह व को औसर तो फिर आप चाहिए काईडर स्पॉस्ट में आप क्या करते हैं बार बार पुशिश करती है कोफी करती है कि आपने देखा असार को कलाई करते हो पे नोर्स बनाते हैं बेट ओ गए इस ट्रेट होगे इसली क्लास के टाइवी सास बच्जी है तो आप मास्तर ने क्या किया आपके सामने कपड़े करना शुरू कि उसने कटाई करना शुरू कर दिया वो जो अब उसके हैं आप उसको क्या करते हैं और बार-बार कुछी करते हैं और कौपी करती है तो अगर आप यह कामका रहें जिसका मतलए आप साइको मोटर लेवल के आप पहुंच चुकी है इसमें क्या होता है कॉपी दा जॉइनिंग लैंगुज टाइल पॉलो दे इस्टॉक्शिंस टू परफॉम दा लैप रैक्टिकल के सारा जो मैं आपको बड़ी ना जिटकाना एक्रेंपल में बता रहा हूं क्योंकि यहां पर रुजार है कि उसके स्टेटिक लैवल इसमें बाते लिखी है जिसने यहां उसने टेक्निकल वर्ड यहां पर यूद हो रही है चुँकि मैं सिंपल में आपको बस कंसेफ्ट देना चाहरा हूँ अब उस्तार ने आपको बोला किस तरह कटिंग करनी है इस तरह आपने सलाई करनी है आपने इसक्शिंज को पालू की या बार बार आप कोशिच कर रही है कोपी कारें तो इसका मतलब आप किस पर लेवल पे पहुंच की है गाइड रिस्पॉंस के लेवल पे आप पहुंच चुकी है और यह लेवल एक्शन बहुत अगरा जाते तो आपने गाइड रिस्पॉंस पर टिकर देना है जो सब्सक्राइब आप अपने बार पर कॉपी की बार पर कुशिच की तो आप आपकी आज़त बन जाएगा जब आप एक दफ़ाई टांका बार पर लगाएंगे तो फिर आप पर टांका लगाने की आपको आज़त बढ़ जाएगी जो आपने सीख होता है है वो आपके अंदर पैट या तब आपकी वह आज़त बान जाता है यह रिकॉर्डिंग मिलेगी नोट भी मिलेंगे नोट पले कि आपसे शेर भी करती है जब आप बार बार टांका लगाएंगे तो आपके अंदर इतमाद पैदा हो जाएगा और आप पहले से काम को बेसे आपको करते चले जाएंगे रादिया शेयर करती हुए हैं चेक करें ग्रूफ को एक्सेंपल आप रहे हैं राइट जॉइनिंग लैटर समूस लिए आप जब आप जो चोटी हैं बच्छे बूग कर लैटर्स मलाती हैं तो अगर आप अच्छी तरह से मिला रहे हैं इसका मतलब आप चौत लेवल पे आ हो चुकी हैं पांचवा लेवल आ जाता है कंपलेक्स ओवर रेट रिस्पॉंस अब चुक्छा बार पर चीज़ी आप ने कर चुकी हैं तो अब वो आपकी अंदर क्या होगी मच इंप्रूब हो चुकी है ठीक है अब वो आपके अंदर स्किल पैदा होगी आप कारीगर बन चुकी होती है क्योंकि आपने पहले सिखा फिर आपने बार पार कुछ ये की कौपी किया फिर वो आपको आज़त पढ़ गी फिर वो आपने ठीक करना शुरू कर दिया और फिर एक वक्ता आते हैं क्या मान जाते हैं कारीगर बन जाती हैं आप स्किल्ड हो जाती हैं आप ए कपड़ा बनाते हुए आप से बोले कि ये कपड़ा फॉट बनाना तो आप मैं क्या करो फिर आप जो टोटका लगाती है आप फिकर ना करा ये पाटे कि है वह कुछ तरह मतलब बनाओंगा कि किसी को पता भी नहीं चलेगा ये बोलता है तो उसका मतलब आप अड़ाप्टेशन लेवल प्याज होती है आप वो अपनी जो स्किल आप ने सिख्की होती है उसको यूज करके आप मतलब उसको मोडिफाई करती है क्लियर और लास लेवल है और और इजिनेशन यहां पर अगरते हैं क्रियाटिक न्यू मोवेंट है आप ने उस्ताद के पास सिरफ शिलवार कमीज करना सीखा तो च्छेटे लेवल पर जब आपने पहुंचे तो आपने शिलवार कमीज को इतना अच्छा वो मतलब है वो जब आप अपने स्किल्व को जो आपने जर्जी का काम ठीका था उसको यूज करके आप प्राइडल जोड़े सीना शुरू करते हैं फैशन फैसन को ने फैसन आ जाती है तो वो ने फैसन क्यों आप क्रियेट कारे होती हैं कि आज ऑच मैं इस तरह के ट्रेस्मेने बनाना है इस तरह का फैशन लगाना है दो जेपीं लगानी है उसको पर यह मैंने इस तरह की डिपर स्लाई लगानी है तबस लगानी तो इसका यह क्या मतलब होता है? creation होती है ना यादि कि आपने स्किल को पहले पक्के होगे कारिकर बने फिर उसके आपने यूज कर गया आपने जहां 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 तुराइट कि उसको मोडिफाइड किया उसको अपर गए अपग्रेड किया यादि कि तो जो लास्ट लेवल था और इजिनेशन चुकि आप उस स्लाइड वो करने के काबल होगी है तो जाना मार्केट में आपने कोई नए आट वो मतलब स्लाइड बोड़ डाल दी है तो वो लोग हरान हो जाते हैं यह स्लाइड तो बहुत अच्छे तरीके तो है जब आप इस लेवल प्याजा तो इसका मतलब आप और इजिनेशन में आगे तो यह थाइस लेवल ओते हैं आप कर्येट करना शुरू कर देती हैं क्लियर तो देख लें साइका मोटर डुमेंस सी आप क्या किया सबसे पहले आपने वह तापको चेक किया गया कि वाकिए आप सिखने के काबल है या नहीं फिर आपको तो वह मतलब इसे पिर आपन अच्छे बादेगा पांच्वे लैवल पे आप ने जहां दूरत पड़ी उसमें मोटिफिकेशन करना शुरू कर दी तोटका यूज करना शुरू कर दी है जो मतलब गड़ पाड़ यूसको ठीक करना शुरू कर दिया और आखरी लैवल पी आप चीजों को इन्मेंट करना शुरू होगी है ने ने फैशन के